असराम आलेकूम and welcome to test point official dear viewers इस वीडियो लेक्चर में हम आज का जो paper हुआ है LDC का फैसलाबाद रीजन में इसके complete MCQs discuss करेंगे इसके साथ साथ ये भी discuss करेंगे के तियारी कैसे करें और कहां से करें अगर आपको PDF चाहिए तो PDF भी available है end तक वीडियो लाजमी देखें यकीनन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आज का जो first question है हमारा वो है words having similar meanings are called यानि कि ऐसे अलफाद जो similar meaning दें एक जैसे meaning दें उन्हें homoniums कहा जाता है antoniums कहा जाता है या फिर both A and B या फिर none of these यहां जो correct answer है वो है synoniums synoniums कहा जाता है और synoniums का मतलब होता है हम माना अलफाद जैसे के attempt एक word है तो यह try का synonium है attempt is the synonium of try तो इस किसम के अलफाद को synonium कहा जाता है और जो उलट meaning दें हम माना ना दें उलट meaning दें उन्हें antoniums कहा जाता है और जो similar meaning दें उन्हें synoniums कहा जाता है next question है smoking is injurious to health in the above sentence the word smoking is a rn तो यहां जो होगा यह जो smoking word है यह यहां वरब adjective या infinitive नहीं है बलकि यह यहां gerund है क्योंकि first form के साथ जब ing आ जाए और यह sentence के starting में आ जाए तो इस सूरत में mostly यह gerund कहलाता है जैसे के hunting is my hobby यहां hunting जो है यह एक gerund है इसी तरह smoking is injurious to health यानि के यह जो तंबा कुनोशी है यह सेहल्थ के लिए मुज़र सेहत है सेहत के लिए खत्रा है यहां जो smoking है यह भी gerund है आगे बढ़ने से पहले चोटी से request है कि हमारे चैनल को जरूर subscribe करें चार options दिये गए है यह इन में क्या correct answer है यह आपने मुझे comment section में बताना है कि what is the correct answer here इसका आपने मुझे comment section में बताना है next question है dash is the lightest substance on the earth यहां चार options दिये गए है nitrogen, oxygen, hydrogen या फिर none of these यहां जो correct answer है वो है hydrogen है hydrogen is the lightest substance on the earth so hydrogen इसका correct answer है in Pakistan, copper depositors are mostly found in so यहां चार options दिये गए है खेवडा, कालाबाग, या फिर थर या फिर none of these यहां जो correct answer है none of these है क्योंकि copper तामबे यह mostly चागी में पाए जाते हैं चागी का एक टाउन है रिकोडिक, रिकोडिक में यह पाए जाते हैं बलोचिस्तान में next question है डेश, nationals of Pakistan have won the Nobel Prize तो अब तक पाकिस्तानी, दो पाकिस्तानियों ने Nobel Prize जीता है Nobel Prize को दुनिया का सबसे बड़ा इनाम समझा जाता है और यह हर साल 10 December को दिया जाता है छे शोबों में दिया जाता है और पहला जो Nobel Prize दिया गया था वो दिया गया था 10 December 1901 को और अब तक दो पाकिस्तानियों को यह मिला है पहला मिला है Nobel Prize डाक्र अबदलसलाम को 1979 में दूसरा मिला था Malala Yousafzai को 2014 में यह दो ऐसे पाकिस्तानी हैं जिनोंने जिनको Nobel Prize मिला है अब तक नेक्स क्वेशन है The Supreme Commander of The Supreme Commander of Armed Forces of Pakistan इस Supreme Commander overall जो होता है Pakistan Armed Forces यानि के Army, Navy और Air Force को मिला कर इनका जो Supreme Commander Prime Minister, Chief of Army Staff या और कोई नहीं होता बलके President ही होता है overall So President is the correct answer here पूरी वीडियो देखने के बाद नीचे दिये गए लिंक पर किल्क करके अपना टेस्ट लें ताकर आपको मालूम हो जाए कि कितने सवालात आपको याद हो गए है डेश Regarded as the first Punjabi poet अगर हम Punjabi poet की बात करें So Baba Farid, Khawajah, Farid या फिर बुले शा, यहाँ जो correct answer है वो है Baba Farid Baba Farid को Baba Farid जो है यह पहले Punjabi के Punjabi language के first point थे, पहले शायर थे टीपू सुल्तान was the ruler of state of ruler केते है होकमरान को किस रियासत के होकमरान थे So Desan, Bengal या उध So यहाँ जो correct answer है वो है none of these None of these इसका correct answer है क्योंकि मेजोर की यह सुल्तान थे मेजोर और यह भी पुछा जाता है कि टीपू सुल्तान का real name किया था असल नाम किया था So टीपू सुल्तान का जो असल नाम था वो था फतेह अली फतेह अली was the real name of टीपू सुल्तान डेश is the case crop of Pakistan यह भी question मैं आप से पूछूँगा कि इसका क्या answer है बहुत ही easy question है rice, wheat, carton या पिर all of these So यह भी आपने मुझे comment section में बताना है Which surah is called umul quran Umul quran कि सुरा को कहा जाता है सुरा इफातिया, सुरा यासीन, सुरा अलक या पिर नन अवदी So यहां जो correct answer है वो है सुरा इफातिया यह सुरा इफातिया है Alhamdulillahi Rabbil Alamin यहां से लेकर यहां तक So इसको umul quran कहा जाता है इस सुरा मुबारका को Next question है So खसुफ और कसुफ यह दो नमाजे है और यहां जो correct answer है वो है A है lunar is clip यह दो नमाजे है एक तो है नमाजे कसुफ जो काफ से शुरू होता है वो नमाज है जो सुराज गरहन के वकत पढ़ी जाती है जबके नमाजे खसुफ वो नमाज है जो चांद गरहन के वकत अदा की जाती है So कसुफ और खसुफ में यह थोड़ा confusion question है So इन दोनों के बारे में question पूछे भी जाते हैं So यह दोनों आप जरूर याद करें Next question है The first person who started compilation of hadith was So यहाँ चार options दिये गए है इमाम बुखारी इमाम तिरिमजी इमाम मालिक इमाम मुसलिम So यहाँ जो correct answer है वो है इमाम मालिक वो शखस थे जन्होंने सबसे पहले compile करना शुरू किया था हदीसों को So इमाम मालिक is the correct answer है और यह भी पूचा जाता है कि एक बुख है Al-Motah Al-Motah किसनी लिखी थी So Al-Motah जो बुख है वो भी compile किया था इमाम मालिक ने Next question है How many surahs are there in the last chapter of the Holy Quran So यहाँ जो correct answer है 40, 37, 38 So यहाँ जो correct answer है वो है 37 Surah Quran-e-Majid में जितनी भी surah है जितनी भी chapters है जितने भी chapters है उन में जो आखरी surah है उस में 37 जो है surahs है आखरी chapter में 37 जो है वो surahs है Next question है The account of जुलकरने has been mentioned in the Holy Quran in which surah So यहाँ तीन options दिये गए है Al-Nur, Al-Anbiyah, Al-Kahf So यहाँ भी correct answer है वो है Al-Kahf Al-Kahf इसका correct answer है जुलकरनेन का जिकर जो आया है वो surah-e-Kahf में आया है First convert to Islam was आयानि कि सबसे पहले Islam किसने कबूल किया था तो वो कौन थी वो एक खातून थी वो एक slave यानि गुलाम थी या पिर वो बच्चे थे एक बच्चा था तो यहाँ जो correct answer है वो है Lady हजरत बेबी खदीजा ने सबसे पहले Islam कबूल किया था So यहाँ slave, child से most appropriate answer है वो है Lady Lady is the correct answer है Dear viewers अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी informative लगी तो इसे share जरूर करें और description में दिये गए link पर click करके test से check करेंगे कि आपने अभी जो वीडियो देखी इससे कितने सवालाद आपको याद हो गए है हर paper में आने वाले current affairs या फिर English के related अगर आपको mcqs चाहिए तो testpoint.pk बहुत ही अच्छी वेबसाइट है आप इसे जरूर विजिट करें ये वो वेबसाइट है जहां past paper with detail discuss किये जाते हैं इसके साथ साथ अगर आपको PDF चाहिए तो PDF भी description में available है जिसे आप बिगाइर किसी password के हासिल कर सकते है यूर फीडबेक, सजेशन और कमेंट्स और आलवेज वेलकम ठैक्स फार वाचिंग और अल्ला आफिर हुआचचचचचचचचचचचचचचचचक på आपकोफे चौर है अवेभा हुआचचच झापकोपक गूर 59 पोआवेज कुआचचचचचचच- filter – कभतर में ग